बॉलीवुड की फेमस निर्माता निर्देशक कहे जाने वाले mahesh bhatt एक बार फिर से चर्चाओं में आ गए हैं। दरअसल mahesh bhatt को हाल ही में बिग बॉस के घर में देखा गया है, जहां डायरेक्टर घर में अपनी बेटी pooja bhatt को सपोर्ट करने के लिए आए हुए हैं। वहीं घर में एंट्री लेने के बाद mahesh bhatt घर के सारे ही कंटेस्टेंट के साथ काफ़ी अच्छे से मिलते-जुलते भी दिखाई दिए हैं। वहीं इस दौरान mahesh bhatt ने pooja bhatt को लेकर कुछ ऐसी बातें भी कह दी है जिसे सुनने के बाद आपको भी यकीन कर पाना मुश्किल हो जाएगा। दरअसल लंबे समय के बाद अपनी बेटी से मिलकर Mahesh बेहद ही भावुक नजर आए और इस दौरान उन्होंने बेटी Pooja के साथ अपने रिश्तों के भी बारे में बात करते हुए दिखाई दिए, जहां Mahesh ने बताया कि जब Pooja का जन्म हुआ था उस दौरान mahesh bhatt आर्थिक तंगी से जूझ रहे थे। बड़ी बेटी के जन्म के वक्त उनके पास पैसे नहीं थे। बाद में मुश्किल से उन्होंने 1500 रुपये इकट्ठा किए थे। इसी के साथ Mahesh ने आगे कहा कि बड़े होने के बाद खराब वक्त में Pooja परिवार की ताकत बनी। उन्होंने मॉडलिंग का काम करके परिवार चलाने में मदद की थी। इसके साथ ही mahesh bhatt के पर्सनल लाइफ का वो किस्सा भी शेयर किया जिसे सुनकर सबकी आंखें नम हो उठी। दरअसल mahesh bhatt ने इस दौरान बताया कि जब pooja bhatt का जन्म हुआ तब वो 20 साल के थे। बेटी के जन्म के बारे में बात करते हुए Mahesh ने कहा कि Pooja के जन्म के वक्त मैं आर्थिक तंगी से गुजर रहा था, लेकिन जब पहली बार मैंने Pooja का चेहरा देखा तो वो गुस्से में दिखाई दे रही थी। तब उस वक्त मुझे ऐसा लगा कि उसका जन्म जिंदगी में बड़े बदलाव के लिए हुआ है। वो मेरे लिए भगवान के दिए तोहफे की तरह बन गई थी। इसी के साथ mahesh bhatt ये भी कहते दिखे हैं कि बुरे वक्त में वो परिवार की ताकत बनी। उस दौरान Pooja ने मॉडलिंग में अपना करियर बनाने की पहल की और कई ऐड के लिए ऑडिशन भी दिए। Pooja इनमें सक्सेसफुल रही और जिसके चलते हमारा घर भी चल सका। इसी के साथ Pooja ने मॉडलिंग के बाद फिल्मों में भी अपना जबरदस्त करियर बना लिया। बता दें कि बिग बॉस के घर में mahesh bhatt सारे ही कंटेस्टेंट के साथ काफ़ी अच्छे से घुलते मिलते भी दिखाई दे रहे हैं, जिसका वीडियो अब इंटरनेट पर तेजी से वायरल भी हो रहा है। लेकिन इन सबसे हटकर आपको बिग बॉस के घर में mahesh bhatt की एंट्री कितनी पसंद आई है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और वेल अभी की इस रिपोर्ट में बस इतना ही। मैं एकता त्रिपाठी, punjab kesari delhi से। अगर आप हमारा ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक ज़रूर करें और अगर आप हमारा ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब।